नमस्ते दोस्तों KADrecipes में आपका स्वागत है। आज मैं चाट पूरी की रेसिपी बनाऊँगी। तो ये तुरंत के तुरंत झटपट वाली रेसिपी है। आप सिर्फ मठरी बना के रख दोगे तो इस तरह की चाट आप घर पे ही बना के खा सकोगे। जब भूख लगेगी, हल्की फुल्की भूख के लिए भी बेस्ट ऑप्शन है, मेहमान आएँगे तब भी, भी बेस्ट ऑप्शन है। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने ये वाली मठरी ले ली है। आपने ये मठरी की रेसिपी चाहिए तो मेरी आगे चैनल पे मैंने डाली हुई है, आप वहाँ जाके मठरी की रेसिपी देख सकते हो। इस तरह से मैंने यहाँ पे वो मठरी बना ली है, वो बड़ी वाली बनाई थी, मैंने यहाँ पे छोटी-छोटी बना ली है क्योंकि हम चाट पूरी बना रहे हैं। और ये आलू का मसाला है वो मैं ले रही हूँ। आप यहाँ पे नॉर्मली बॉईल किया हुआ आलू भी ले सकते हो चाट पूरी के अंदर। ये दही है तो दही मैंने ले लिया है और ये सेव है वो मैंने ले ली है। अब मैंने यहाँ पे धनिया पुदीना की चटनी ले ली है और मैंने यहाँ पे मीठी वाली चटनी ले ली है और ये लहसुन की चटनी है लाल मिर्ची की, वो ले ली है और छोटा-छोटा काट के प्याज और छोटा-छोटा धनिया काट के ले लिया है मैंने यहाँ पे। अब हम यहाँ पे चाट पूरी बना लेंगे। तो एक प्लेट लेंगे, इसके ऊपर हम इस तरह से ये वाली पपड़ी रख देंगे। हमें थोड़ा बीच में गैप रख के ये पपड़ी रख देनी है। अब हम इसके ऊपर आलू का स्टफिंग रख देंगे। ये मैंने समोसा बनाया था उसका ही स्टफिंग था तो वही मैंने इसके ऊपर डाल रही हूँ। आप यहाँ नॉर्मल आलू भी चलता है, बॉयल वाला भी, सिर्फ इसमें नमक डाल दो। अब मैं यहाँ पे प्याज डाल दूँगी और अब हम इसके ऊपर दही डाल देंगे। आप मीठी चटनी नहीं बना रहे हो तो दही के अंदर दो चम्मच चीनी डाल दो, तो आप मीठी चटनी भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, मीठी ही लगेगी चाट पूरी आपको। अब मैं यहाँ पे लाल लहसुन की चटनी डाल दी है और अब मीठी चटनी डाल रही हूँ। अब हम यहाँ पे धनिया पुदीना की चटनी डाल देंगे। इस तरह से चम्मच लेके आपको यहाँ पे इस तरह से कर लेना है। अब हम यहाँ पे सेव डाल देंगे और फिर से ही हम इसके ऊपर सेव और वो मसाला करेंगे, फिर से ही दही डालेंगे, फिर चटनी लगाएंगे तो इसका टेस्ट दोगुना बढ़ जाएगा यहाँ पे और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी।
फिर से ही हम प्याज, दही, मीठी चटनी, हरी चटनी, लहसुन की चटनी रख देंगे और धनिया डाल देंगे। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। अब मैं यहाँ पे चाट मसाला डाल दूँगी इस तरह से। आप इसके ऊपर अनार के दाने और मूंगफली, रोस्टेड मूंगफली भी डाल सकते हो, वो भी बहुत ही बढ़िया लगती है। तो ये हमारी चाट पूरी बनके तैयार है। आपको इसको तुरंत का तुरंत ही खाना है, नहीं तो ये पपड़ी नीचे की सॉफ्ट हो जाएगी और खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो तुरंत का तुरंत खा लीजिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।